Welcome everyone, कैसे हो आप सब? मुस्कुराइए, Dear Sir आपके साथ हैं। सबसे पहले तो दोस्तों मुझे कमेंट करके ये बता दो कि आपका क्लास 11 का english का एग्जाम कब है। मेरी जानकारी के अनुसार आपका ज्यादातर का english का एग्जाम 17 फरवरी को है, यानी सेवनटीन्थ ऑफ फेब को class 11 का english का एग्जाम होने वाला है। मैं आपकी लाइव रिवीजन कराने वाला हूं english के एग्जाम की, class 11 की कब कराने वाला हूं इसी वीडियो में अभी आगे बताने वाला हूं। वीडियो में आज हम क्या करने वाले हैं, आज आपका english का जो एग्जाम है ना, आपको जितना भी पूरा सिलेबस है उसका रोड मैप मैं आपको देने वाला हूं। आज ही से ज्यादा रिवीजन तो आपकी मैं ऐसे आज की ही वीडियो में करा डालूंगा, तो टेंशन लेने वाली बात नहीं। कैसे कम समय में ज्यादा प्रैक्टिस कर सकते हैं स्मार्ट वे में और ज्यादा मार्क्स ला सकते हैं, कुछ ट्रिक्स बताऊंगा, कुछ तरीके बताऊंगा, कुछ रिवीजन कराऊंगा, बिल्कुल आपके साथ, आपकी भाषा में, आपके हिसाब से। तो आइए शुरू करते हैं class 11 की ये एक बहुत प्यारी वीडियो सिर्फ और सिर्फ आपके लिए। दोस्तों ये रहा आपका english का सिलेबस। और अगर किसी को ऐसा लग रहा है कि उसने पूरे साल पढ़ाई नहीं करी है, डर लग रहा है, english भी नहीं आती है, कैसे english में पास हूं या कैसे अच्छे मार्क्स लाऊं, तो मैं आपको बता देना चाहता हूं कि अभी भी आपके पास पूरा मौका है कि आप english में बहुत अच्छे नंबर ला सकते हो। जो बातें आज मैं आपको बताऊंगा ना, आपकी आंखें खुली की खुली रह जाएंगी, मुंह खुला रह जाएगा और फिर आप भी कहोगे अरे यार ये तो मैं कर सकता हूं। तो english नहीं आती, नहीं पढ़ा, कोई बात नहीं, जो बता रहा हूं वो सुन लो। भाई जो आपका पूरा सिलेबस है ना वो इस तरह से है कि आपके पैसेज आएंगे दो, एक 10 नंबर का, एक 8 नंबर का, 18 नंबर के आपके हो गए अनसीन पैसेज। और क्या नोट मेकिंग है 8 नंबर की, grammar आएगी 7 नंबर की, एडवर्टाइजमेंट। अब ये राइटिंग पोर्शन शुरू हो गया जहां राइटिंग स्किल होती है ना, जैसे लेटर राइटिंग लिखते थे 10th में वैसे ही, तो आपका लेटर तो नहीं है लेकिन एडवर्टाइजमेंट है 3 नंबर का, पोस्टर मेकिंग है 3 नंबर का, स्पीच है, डिबेट है 5-5 नंबर की, और आपका लिटरेचर आएगा 31 नंबर का। और इस तरह से आपके 80 मार्क्स हो जाते हैं। सर इतना बड़ा सिलेबस है क्या करूं?
हम तो गए मास्टर, हम तो गए।
जो बता रहा हूं वो करो ना। आपको सबसे पहला काम पता है क्या करना है, ये जो ये राइटिंग पोर्शन है ना 16 मार्क्स का, इसे लूट लो। सबसे जरूरी है ये राइटिंग पोर्शन। इसके अंदर क्या क्या है सर, क्या क्या है इसके अंदर बताओ ना हमें। दोस्तों देखो, सबसे पहले करना है advertisement writing, situation vacant, situation wanted, to let, to sell. आपको कहीं नौकरी चाहिए या कोई इंसान आपको चाहिए, जॉब खाली आपकी कंपनी में, आपको कोई सामान बेचना है, आपने कोई चीज आपने पाई है तो आप उसका एडवर्टाइजमेंट डाल देते हो ना कि भाई मुझे ये चीज मिली, किसकी है ले लो। आपकी कोई चीज खो गई है, लॉस्ट एंड फाउंड, तो भाई आपके एडवर्टाइजमेंट डाल देते हो, ऐसे ऐसे मेरी एक घड़ी खो गई थी, मेरी स्कूटी खो गई थी, चोरी हो गई। इस तरह की जो एडवर्टाइजमेंट आप न्यूज़पेपर में देखते हो वो लिखने के लिए आपके एग्जाम आएगा। क्वेश्चन कितने नंबर का? सिर्फ 3 नंबर का है, यानी 50 वर्ड्स में लिखना है। और इसे लिखने के लिए ना मजे की बात बताऊं, आपको बहुत ज्यादा english आने की जरूरत नहीं है, क्योंकि घिसी पिटी पुरानी लाइंस है, पुराने क्वेश्चन है, कुछ इसमें ज्यादा नहीं है, आसानी से लिख लोगे। अगर एग्जामिनर काटेगा भी ना नंबर, कितने काट लेगा? 3 ही नंबर का है, तो हमारा कितना फायदा हो जाएगा। हमें क्या करना है, सिर्फ फॉर्मेट याद करना है। सर वो फॉर्मेट याद कहां से करूं, कोई बुक बता दो ना, कोई बुक बता दो ना, कहां से करूं, कैसे करूं। अरे मैंने आपके लिए पहले ही ऑलरेडी वीडियो बना रखी है, इस वीडियो को देख लेना 1.5 की स्पीड से और बस बात खत्म। Dear Sir है ना साथ, तो टेंशन की है क्या बात। आ जाओ तो भाई एडवर्टाइजमेंट कर लिया, 3 नंबर अपने कंफर्म कर लिए बिल्कुल। बस आपको क्या करना है, फॉर्मेट याद रख लेना मेरे प्यारे बच्चों, फॉर्मेट, फॉर्मेट याद रख लेना, वो जो लाइंस मैंने बता रखी है वो लाइंस याद कर लेना, बस हो जाएगा काम। अब दूसरा काम क्या करना है, जल्दी से पोस्टर मेकिंग। पोस्टर बनाने के लिए आता है ना, सेव वाटर सेव अर्थ या cigarette is injurious to health, इस तरह से विमेन एम्पावरमेंट। उसमें भी english नहीं लिखनी होती ज्यादा, english तो मुश्किल से 2-3 लाइन की होती है, 50 वर्ड्स के अंदर ही तो लिखना होता है। ज्यादा लिखोगे बल्कि नंबर कट जाएंगे। ज्यादा english झाड़ने की कोशिश करोगे ना एग्जाम में, आपका एग्जामिनर कहेगा अच्छा बहुत ज्यादा english आती है, ले नंबर काट दूंगा तेरे। <laughs> तो ऐसा नहीं होता इसके अंदर। पोस्टर मेकिंग का भी फॉर्मेट याद कर लेना, ड्राइंग बनाना बढ़िया सी, लिखना 2-3 वर्ड और हो गया काम, 3 नंबर इसमें भी पक्के कर लो। उसके बाद क्या करना है, अच्छा पोस्टर मेकिंग सर, सर इसका फॉर्मेट क्या है वो तो बता दो। अरे वीडियो बना रखी है मैंने आपके लिए, टेंशन नहीं है, ऑलरेडी बना रखी है सिर्फ और सिर्फ आपके लिए। प्लेलिस्ट भी बना दी है जिसके अंदर class 11 का सारा मटेरियल मैंने आपके लिए डाल दिया है। तो 2024 की class 11 english की प्लेलिस्ट हमारे चैनल पे आपको मिल जाएगी, टेंशन नहीं, हो गया ना आपका इंतजाम पूरा। आ जाओ, लाइव रिवीजन तो कराऊंगा ही, हाँ हाँ लाइव रिवीजन कराऊंगा, इसके बावजूद भी लाइव प्रैक्टिस करा दूंगा क्वेश्चंस की, तो टेंशन मत लो। अभी तो ऐसे मजाक में बातें चल रही मोटी मोटी, आ जाओ भाई मोटा मोटा देख रहे हैं। फिर उसके बाद करना स्पीच और डिबेट, स्पीच राइटिंग की भी वीडियो बना रखी है, उसका भी फॉर्मेट याद कर लेना, बड़ा क्वेश्चन होगा, 120 वर्ड्स में लिखने का होगा, इसके बारे में डिटेल में लाइव क्लास में बताऊंगा। ऐसे डिबेट राइटिंग होती है, आपको क्वेश्चन दे दिया जाएगा कि ये क्वेश्चन है, थोड़ी सी उसके बारे में डिटेल होगी और आपसे कहा जाएगा इसके ऊपर डिबेट तैयार करो। कि जैसे मान लो टॉपिक दे दिया कि भाई जो कोरोना वायरस था उससे क्या-क्या हुआ था, आप कहोगे कि भाई कोरोना वायरस से हम बहुत हमने फाइट की थी, आप कोई कह सकता है नहीं उससे हम फाइट नहीं कर सके थे, जो भी मतलब 2 पॉइंट दे देगा किसी भी चीज़ के 2 पॉइंट। मान लो सोशल मीडिया के ऊपर आ गया कि भाई सोशल मीडिया था, सोशल मीडिया के क्या फायदे क्या नुकसान है, तो एक पॉइंट पर तो आप उसके फायदे लिख रहे होंगे, तो उसका क्या फॉर्मेट होता है, क्या होता है, वो सारी चीज़ें मैं लाइव रिविजन में अच्छे से करा दूंगा। अभी मैं खुद नहीं कह रहा आपसे कि इसमें ज्यादा टेंशन लो या इसकी ज्यादा प्रैक्टिस करो, लेकिन अगर दिमाग से देखो ना, देखो 3-3 नंबर ये तो पक्के हैं, 6 नंबर तो यूं ही आ जाएंगे, ज्यादा ज्यादा कितने काट लेंगे, 1-2 नंबर कट जाएंगे, और इसमें कितने लाने हमें, 6 नंबर यहां हो जाते हैं और इसमें टोटल 6 नंबर लाने, 12 नंबर तो कहीं नहीं गए यार, 12 नंबर तो यहां कर लोगे भाई, 12 मार्क्स तो मिनिमम इसमें आ ही जाएंगे क्योंकि फॉर्मेट के नंबर हैं। आगे बढ़ जाते हैं और अब आपका जो सबसे इंपॉर्टेंट, सबसे मुंह ललचलाने वाला या जीभ लबलबाने वाला टॉपिक है, क्या ये 8 नंबर दिख रहा है आपको, ये मोटे मोटे 8 नंबर, क्या मुंह में पानी आया? आया, मेरे तो बड़ा मुंह में पानी आता है इसको देख के। नोट मेकिंग, ये नोट मेकिंग क्या होती है सर? कुछ नहीं होता। क्या होता है, 2-3 पैराग्राफ दे देगा आपको, 2-3 पैसेज दे देगा और पैराग्राफ दे देगा एक, तो और उसमें कहेगा आपसे कि ना इसके नोट्स बनाओ। नोट्स कैसे बनाओ भाई, उसी पैसेज में से, उसी पैराग्राफ में से ना आपको ना कुछ ऐसे हेडिंग्स और सब हेडिंग्स लिखनी है। साथ में ऐसे जैसे मैंने एडवर्टाइजमेंट का एडवर्ट करके ऐसे बिंदु लगा दिया, ऐसे उसको शॉर्ट फॉर्म में लिख देना बस। और बाद में तीन नंबर की क्या देगा, समरी बना देना, समरी भी उसी में से उधेड़ बुन करके ऐसे बना बनू के लिख देना। आठ में से पांच छह नंबर तो ले आओगे ना, क्या पूरा काट देगा ऐसे करके? काट ही नहीं सकता। क्यों नहीं काट सकता जी, ऐसा कैसे कह रहे हो आप? मैंने वीडियो बना रखी है नोट मेकिंग की, पूरा समझा रखा है, क्वेश्चन करा रखा है, टेंशन ही खत्म है ना फिर तो। तो लो जी, सबसे पहले आठ नंबर का फिर ये देख लेना, टोटल मार्क्स कितने हो गए, बारह और आठ बीस नंबर तो ऐसे हंसी खेल में ले गए आप। फिर आते हैं हमारे पैसेज। सर अनसीन पैसेज है, बहुत डर लग रहा है। किसको नहीं लग रहा? ट्वेल्थ वालों को भी लगता है, टेंथ वालों को भी लगता है, सबके आते हैं। किसी को भी ना इस वाले क्वेश्चन में बहुत ज्यादा कॉन्फिडेंस किसी को भी नहीं होता। अरे टीचर्स को नहीं होता इसमें कॉन्फिडेंस, बच्चों को तो क्या होगा भाई। ये अट्ठारह नंबर ना अनसीन ही होते हैं, और किसी को नहीं पता कैसा क्वेश्चन आ जाएगा। अब इसको कैसे अटेम्प्ट करना, कैसे इस मुश्किल क्वेश्चन को अटेम्प्ट करना है, मैंने ऑलरेडी मुश्किल से महीना नहीं हुआ आपके लिए वीडियो बना रखी है, उसमें मैंने तरीका बता रखा है जो आपको, टीचर्स को, जो भी जिसको प्रॉब्लम होती है अनसीन पैसेज में, उसकी सबकी प्रॉब्लम का सोल्यूशन वहां पर है। किस टाइप के क्वेश्चन आजकल पूछे जा रहे हैं वो भी मैंने उसमें करा दिया है। तो अट्ठारह में से हम अट्ठारह नंबर है भाई, कम थोड़ी है। अट्ठारह में से अगर हम दस नंबर भी स्कोर करते हैं, टोटल कितने मार्क्स हो गए, बारह यहाँ लिया है, और, और यहाँ पे कितने लिए, क्या कहते हैं, बीस यहाँ हमारे बीस नंबर का तो ये कवर कर लिया हमने। इसमें आठ नहीं ला पाओगे, चलो छह लिया अट्ठारह और आठ नंबर इसमें लिया तो भी छब्बीस नंबर हो जाते हैं यार, मतलब सत्ताईस अट्ठाईस नंबर तो यहीं पर आ गए, पास तो हम यहीं पर हो रहे हैं ना। टेंशन ही खत्म है भाई, टेंशन नहीं रही सर। अब नोट मेकिंग हो गया, अनसीन पैसेज हो गया, और अनसीन पैसेज में बहुत ज्यादा टाइम लगाने की जरूरत बिल्कुल नहीं है, ज्यादा प्रैक्टिस इसकी करने की इतनी जरूरत नहीं, क्योंकि इसमें सबसे ज्यादा काम आपकी वोकैबुलरी आएगी। समझ रहे हो मेरी बात? इसको और रिवीजन क्लास में अच्छे से समझाऊंगा। आ जाओ अब देखते हैं ग्रामर आएगी आपकी सात नंबर की। सर सिर्फ सेवन मार्क्स की ग्रामर, उसमें पूछेगा पता है क्या, रीअरेंजमेंट वाले या रीऑर्डरिंग वाले क्वेश्चन। कुछ भी नहीं है, आपको english बनाने की भी जरूरत नहीं है, रीऑर्डर करना है। कितनी अच्छी ट्रिक मैंने रीऑर्डरिंग वाली वीडियोस में बता रखी है, ऑलरेडी आपको करा रखा है, ये वीडियोस देख लेना, बात खत्म है। रीऑर्डर वाला आएगा, टेंस के क्वेश्चन आ जाएंगे जिसमें करेक्ट फॉर्म ऑफ वर्ब वाले क्वेश्चन होंगे यार, गैप फिलिंग वाले आ जाएंगे टेंसेस के ऊपर। टेंस की वीडियो मैंने आपको अच्छे से मेरे सही बच्चों को सिखा रखे, नहीं सीखे हुए सीख लेना, क्योंकि जब टेंस अच्छे होंगे ना, अनसीन पैसेज भी अच्छे से कर पाओगे आप, डिबेट और स्पीच भी अच्छे से कर पाओगे। तो बस टेंस अच्छे से देख लेना, हो गया काम, हो रहा है ना काम। तो ये कितने नंबर का हमने कवर कर लिया, 49 मार्क्स का कवर हो गया। उनचास नंबर की रिवीजन करने में आपको दिन पता कितने लेंगे, मुश्किल से एक दिन, एक सिटिंग अगर ढंग से बैठ के पढ़ लो ना, तो ये आपके 49 मार्क्स तो यूं ही कवर हो रहे हैं, इसमें कुछ करने की ज्यादा जरूरत ही नहीं है। तो क्या नहीं कर सकते? बिल्कुल कर सकते हैं सर। और कहा जाता है, कहा जाता है कि पेपर कितना ही मुश्किल आ जाए, क्या कहा जाता है कि पेपर कितना ही मुश्किल हो जाए, अगर बच्चे ने पढ़ा है और Dear Sir से पढ़ा है तो हर पेपर आसान लगता है, है कि नहीं? तो टेंशन मत लो, 49 मार्क्स को तो इस तरह से आपको अभी रिवीजन करना है। मैं एक बार फिर कह रहा हूं कि मैं खुद यहां खड़े होकर बहुत जल्द आपकी लाइव रिवीजन कराऊंगा। कब कराऊंगा बताता हूं। आते हैं लिटरेचर पे। ये रहा हमारा लिटरेचर, 31 मार्क्स का है, दो बुक्स हैं। सर हाथ पैर कांप रहे हैं, क्या करें, इसका भी सोल्यूशन बता देता हूं। भाई अब आते हैं लिटरेचर पे। लिटरेचर में आपकी दो बुक्स हैं, जिसमें आपकी पहली बुक है हॉर्नबिल। बुक का नाम पता था ना पहले? नहीं, नहीं पता था? <laughs> कोई बात नहीं भाई। पांच चैप्टर है टोटल। कितने? पांच चैप्टर है हॉर्नबिल में। और चैप्टर्स क्या है यार, इतने प्यारी कहानियां हैं, आपको प्यार हो जाएगा। The portrait of a lady, आप स्टार्ट करना इस चैप्टर से, बड़ी मजेदार कहानी है इसकी। क्या आपकी दादी माँ है? दादी आपके घर में? दादी नहीं, चलो दादा है, नानी है आपकी, कोई आपका घर का बड़ा है, वो जो बड़े बूढ़े जो हमारे घर के होते हैं वो कैसे हमारे को अच्छी बातें बताते हैं, हमारा ख्याल रखते हैं, हमें प्यार करते हैं, हमें धर्म की बातें बताते हैं, हमें अच्छे कामों के लिए प्रेरणा देते हैं, इंस्पिरेशन देते हैं ना। वही कहानी है किसकी? The portrait of a lady की। इसमें क्या है, एक दादी है, उनका एक पोता है, वो ना गांव में रह रहे होते हैं, वहाँ पे वो दादी अपने पोते से बहुत प्यार कर रही होती है, वो उसको स्कूल छोड़ने जाती हैं, आते हुए वो आ, क्या कहते हैं मंदिर होके आती हैं, उनसे भी मंदिर लेके जाती हैं, ये सब चलता रहता है। बाद में जो बच्चा होता है, वो जो उनका पोता होता है और उनका जो खुद का बेटा और बेट बहू होते हैं, वो सब शहर शिफ्ट हो जाते हैं, दादी माँ भी फिर शहर जाती हैं। वहाँ अब उससे बच्चे से ना वो दादी माँ की ना दूरी बढ़ जाती है, अपने पोते से ना वो बात नहीं रहती, वो नए स्कूल में जाता है, वहाँ के उस उनको पढ़ाई भी नहीं समझ में आती, वो मॉडर्न वेस्टर्न पढ़ाई हो रही होती है, और धीरे धीरे करते वो बहुत ज़्यादा बूढ़ी हो जाती है। जो पोता होता है बाहर पढ़ने चला जाता है, फिर वो वापस आता है और कुछ टाइम बाद वो देखता है कि जो उसकी दादी हैं उनका देहांत हो जाता है, वो मर जाती हैं। वो ना वहाँ पर चिड़ियाओं को दाना डालती थी, टुकड़े डालती थी, और जब वो मर जाती है तो चिड़िया भी वहाँ नहीं आती है। तो एक दादी की कहानी के कैसे एक छोटी, एक जिसे कह सकते हैं दादी माँ, जिनका एक बहुत बड़ा रोल नहीं होता घर के अंदर, बहुत इंसिग्निफिकेंट होती हैं, कुछ करती भी नहीं है, कोई ना खाना पका के हमें दे रही होती है ना कमा के दे रही होती है, फिर भी वो घर की कैसे लीडर होती है, कैसे उनकी घर, उनकी वजह से उस घर में रौनक होती है, वो कहानी कैसे बनते बिगड़ते रिश्ते, जो नज़दीकी और दूरियां होती हैं दादी के अपने पोते से, अपने बाकी फैमिली मेम्बर से, उसके बारे में कहा गया है। बहुत प्यारी कहानी है। तो पोर्ट्रेट ऑफ ए लेडी सुन के मजा आने लगा ना। मैंने ऑलरेडी वीडियो बना रखी है इसके ऊपर पूरी कंप्लीट, ये रही वीडियो देख लेना, बात ही खत्म है, पूरा चैप्टर समझा रखा है, क्वेश्चन भी करा रखे हैं। तो यहां से आपका ये चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा। चैप्टर के मजे भी लो और एग्जाम में भी अच्छे से करके आओ। आ जाओ नेक्स्ट देखते हैं, we are not afraid to die if we can all together, if we can all be together. चलो जी ये चैप्टर है, इसमें क्या है, अरे कुछ नहीं है ना, एक ना एक, मैं सच बताऊं अंदर की बात किसे बोलना मत, एक ना एक ना मुझे लगता है एक बेवकूफ़ सा आदमी था, वो बिल्कुल सच में बेवकूफ़ रहा होगा। उनने पता है क्या किया, उसने पता क्या किया, हरकत बताऊं उसकी, वो अपनी वाइफ को, अपने दो बेचारे मासूम बच्चों को, छोटे छोटे बच्चे छः सात साल के, उनको ना एक जहाज में लेके चला गया भाई। कह रहा पूरी दुनिया का चक्कर काटूंगा, ऐसे ऐसे गोल चक्कर काटूंगा मैं। क्यों?
200 साल पुराना कोई वर्ल्ड रिकॉर्ड उसे तोड़ूँगा। यहाँ का नहीं था, इंडिया का नहीं था, इंडिया वाले हम हम लोग ऐसे नहीं है भाई, हम लोग फालतू की चीज़ों में नहीं पड़ते, उनके पास फालतू टाइम था। अब भाई वाले ही किया, अब जहाज में जा रहे हो, अब क्या हो गया, तूफान आ गया, चोटें लग रही हैं, मासूम बच्चों के गुमड़ा पड़ रहा है और ये सब पानी बाहर निकालने में लगे पड़े हैं। और फिर फाइनली इन्होंने तो हथियार डाल दिए थे, ये तो कह रहे थे कि मैं तो अपनी मौत का इंतजार कर रहा हूँ, I am just waiting for my death. बीवी का हाथ में हाथ लेके बैठे हुए, बीवी भी कह रही है आप बहुत अच्छे आदमी, आपने मुझे बड़ा प्यार दिया, बड़े अच्छा आपने फैमिली का ख्याल रखा है। बस वो तो शुक्र है ऊपर वाले का कि बस वो जैसे तैसे करके वो जो तूफान था रुक गया, ये पानी निकालते रहे और ये बच बचा के वापस आ लिए, वरना इस आदमी ने तो पूरी कसम खा ली थी खुद के समेत अपने परिवार समेत ही मरने की, ले गया था वहाँ मरने के लिए सबको। लेकिन ये अंदर की बात है, किसी को नहीं बताना। अगर हम इस चैप्टर से कुछ सीख सकते हैं, वो सीख सकते हैं कैसे हम जब अगर एक साथ हो तो किसी भी बड़ी से बड़ी मुसीबत का सामना कर सकते हैं। We just need to be together, we just need to be united every time, we can get rid of every problem we want. So ऐसे ऐसे आपको एग्जाम में लिखना, ये चीज़ याद रखनी है। ये अंदर की बातें जो मैंने बताई वो किसी को मत बताना। चलो जी, तो ये चैप्टर बहुत ही इंस्पिरेशनल चैप्टर है, आपको बहुत ज़्यादा शिक्षा देने वाला चैप्टर है कि कैसे कलेक्टिव एफर्ट्स अगर आप कहीं पर लगाते हो तो आप किसी भी प्रॉब्लम से बच के निकल सकते हो, जो कि यहाँ पे हमारे नरेटर ने अपनी फैमिली के साथ किया था। आगे बढ़ जाते हैं, ओ माय गॉड, नेक्स्ट चैप्टर है हमारा डिस्कवरिंग टुट। मम्मी, वो वाली मम्मी नहीं, दूसरी मम्मी है। ये चैप्टर डिस्कवरिंग टूट मैंने अभी रिसेंटली बड़े मजेदार अंदाज में आपके लिए बनाया हुआ, नहीं देखा तो देख लेना। इस चैप्टर की कहानी क्या है, ये मम्मी तूतनखामुन का नाम सुना है? हाँ सुना होगा। मिस्र में चले जाओ, वहां पहले मम्मियां बना के रख देते थे राजाओं को, उनको ऐसे मसाला वसाला लपेट के ऐसे ऐसे पट्टियां बांध के ना तहखाने में दबा देते थे। अब वहां पे गए, हमारे कार्टर साहब थे, वो उन्होंने क्या किया, वो वहाँ पे गए, उन्होंने मम्मी को खोज किया, खोज करके निकाला और फिर उनकी ऐसे हड्डियाँ तोड़ तोड़ के ऐसे निकाल के चेक किया, उनका सिटी स्कैन किया। बड़ा मज़ेदार चैप्टर है, इसको करने में बड़ा मज़ा आएगा आपको। तो बस यही कहानी है कि तूतनखामुन कौन था। तूतनखामुन मिस्र का एक राजा था जो महज नौ साल की उम्र में राजा बन गया था और अट्ठारह साल की उम्र के आसपास इसकी मौत हो गई थी। कहा जाता है कि इसको मर्डर किया गया था, इसको मार दिया गया था। और फिर बाद में इसकी मम्मी मिलती है, हार्वर्ड कार्टर जो थे उन्होंने इसकी मम्मी की खोज की थी और फिर बाद में और भी सिटी स्कैन वगैरह हुए जिससे पता चला कि भाई इसकी हड्डी कितनी टूटी थी या इसकी मौत कैसे हुई होगी, इसके बारे में हमें डिटेल थोड़ी बहुत मिलती है। ये पूरे चैप्टर की कहानी, मजेदार कहानी, मजे लेना इस चैप्टर में भी। पूरी वीडियो बना रखी है मैंने कंप्लीट, आराम से देख लो, टेंशन खत्म, ऐसा लगेगा मूवी देख रहे हो। आ जाओ आगे, नेक्स्ट चैप्टर है एडवेंचर चैप्टर, प्रोफेसर गायटोंडे। लेकिन ये वही वाले गायटोंडे नहीं है, ये दूसरे गायटोंडे है। ये चैप्टर भी एकदम, मैं सच बता, अंदर की बता दूं, बताऊं अंदर, अंदर की सुनो। गायटोंडे चैप्टर ना बिल्कुल गजनी वाला चैप्टर है। भाई साहब का ना ट्रक से एक बार एक्सीडेंट हो जाता है और वो एक्सीडेंट ऐसा होता है, ये टक्कर खा के गिर जाते हैं और ये किसी और दुनिया में पहुंच जाते हैं। इन्हें लगता है कि 1857, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के बाद अंग्रेज तो भाग गए, अंग्रेजों को हमने भगा दिया, अंग्रेजों का राज खत्म, अंग्रेजों ने हम पे राज किया ही नहीं है। और वो जो पानीपत का युद्ध था वो भी ना मराठा लोगों ने जीत लिया था और वो सारी जो अपनी हिस्ट्री अपने हिसाब से इन्होंने लिख दी थी। अच्छा, ये हिस्ट्री के बारे में क्यों सोचा इन्होंने, खुद एक हिस्टोरियन थे।
इतिहासकार थे। बाद में जब इनको होश आता है तब इन्हें पता चलता है ये सारी चीज़ें सच नहीं थी, ये सिर्फ इनके दिमाग का खेल था और कुछ भी नहीं था। तो ये कहानी कौन सी, ये एडवेंचर वाली है, इनके लिए यही वाली ये चीज़ ना एडवेंचर थी। ये आपको कहानी पढ़नी है, मजेदार कहानी प्रोफेसर गायतोंडे साहब की। तो मैं लाइव रिवीजन में अच्छे से और समझा दूंगा इसको, तो मैं आपको बस हिंट दे रहा हूँ कितनी मजेदार कहानी है इलेवंथ क्लास के चैप्टर्स में। एक आता है सिल्क रोड, ये जर्नी टू माउंट कैलाश। जो हमारे बाहर के लोग होते हैं ना उनको ना बहुत शौक होता है उधर घूमने का। यहाँ जो नरेटर होता है इसे कोरा करना होता है, माउंट एवरेस्ट जा रहा होता है अपनी यात्रा पे, वहाँ बड़ी मुश्किलों का सामना करना पड़ता है, तबीयत खराब हो जाती है, लिफ्ट मांगता फिरता है। बस ये पूरी कहानी है आपके एडवेंचर सिल्क रोड चैप्टर की। ये पांच चैप्टर हैं आपके मजेदार, एक से एक बढ़कर, एक से एक बढ़कर मजेदार चैप्टर, इंस्पिरेशनल मोटिवेशनल चैप्टर्स आपके लिए, पढ़ो मजा आएगा। लाइव रिवीजन कब कराऊंगा थोड़ी देर में बताऊंगा। आगे बढ़ते हैं हमारे दूसरी बुक जो है हमारी कौन सी, स्नैपशॉट। ये बड़ी मजेदार है। The summer of white horse आपका पहला चैप्टर है। अरम एंड मुराद की कहानी, अर्मेनियन, अर्मेनिया एक जगह है, वहां के दो लड़कों की कहानी, एक ऐसे ट्राइब की कहानी जहां जो कि मशहूर होता है अपनी ईमानदारी अपनी वफादारी के लिए। लेकिन यही या जो मशहूर है ईमानदारी वफादारी के लिए, मुराद चोरी करके ले आता है एक व्हाइट हॉर्स को, क्योंकि बच्चों को शौक होता है घुड़सवारी करने का, तो ये शौक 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 में ना किसी को ऐसे चुरा के ले आता है मुराद, और अरम को नहीं बताता है कहां से लाया, खिड़की पे वहां जाके कहता है आजा आजा आजा। आप भी करते हो ना, अपने पापा की बाइक ले जाते हो और अपने दोस्त को बुलाते हो, आजा लेके आ गया बाइक, आ चल घूमने चलते हैं। सेम ये भी यही करते हैं, बच्चे कहीं के भी हों हरकतें सबकी सेम होती हैं। तो भाई ये मुराद ले आता है, बाद में इनको एहसास होता है जब इसके चाचा के पास जिसका वो घोड़ा होता है वो आके बैठता है, पता चलता है वो तो मेरे चाचा का ही दोस्त निकला। अब ये आ जाता है, बैठ जाते हैं और बातें करते हैं कि भाई समवन स्टोल माय हॉर्स, मेरा स्टोल जो हॉर्स था ना किसी ने चोरी कर लिया, स्टील कर लिया। तो वो उसको पता चलता है अरे ये तो मैं इनका ही लिया आया था। बाद में इसको बड़ी शर्मिंदगी होती है, वापस वहाँ पर बांध के आ जाते हैं। ये कहानी है अरम एंड मुराद की, बहुत अच्छी कहानी है, the summer of white beautiful horse की। नेक्स्ट आ जाते हैं दी एड्रेस चैप्टर। सच बात बताऊं, ये जो आपकी जो दूसरी बुक है ना स्नैपशॉट, इस बुक का ना नाम रख देना चाहिए था आ, वुमन नाम रख देते, वुमन नाम रख देते या मम्मा नाम रख देते, वुमन रख देते ज्यादा अच्छा था, ये मम्मा भी चली जाता। क्यों? इसमें जो आपकी तीन कहानी है ना मदर के ऊपर है, तीनों कहानी औरत या जिसे कह सकते हैं माँ के ऊपर ही है। अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात है, लेकिन नाम भी बदल देते हैं क्योंकि आपकी तीनों कहानी मुझे तो बस लगता है मम्मा को ही इसमें दिखाया गया कि क्या माँ का रोल होता है, तो इसको याद रखना भी आसान है, बड़ी अच्छी कहानी। मम्मा को कैसे याद रखता है भाई, एड्रेस में क्या है भाई, उस ज़माने की कहानी जब वो जूस होते थे ना, जूस जूस जो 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 यहूदी होते थे उनके ऊपर अत्याचार होता था, जंग हो जाती थी, उनको मार के भगा देते थे। तो ऐसे ही एक लड़की की कहानी है जिसकी माँ ना दंगों में जैसे मर गई थी, जो जब जंग जंग हुई थी, वॉर हुई थी, उसमें मर गई थी। अब वो मर गई थी तो वो उनको घर भी खाली करके भागना पड़ गया था, उसका सामान भी वहीं रह गया था। तो वो बड़े होने के बाद कुछ साल बाद वो जाती है अपने घर, अपनी माँ के घर, किसी से एड्रेस पता करके, एड्रेस पता करके, लेकिन वहाँ जाती है, वहाँ जो उसको औरत मिलती है वो कहती है कौन हो भाई, किससे मिलना है, जाओ यहाँ से, ऐसे करके उसके साथ बड़ा बुरा बर्ताव करती है, उसको अंदर भी नहीं आने देती। लेकिन वो दोबारा जब जाती है तो उसको उस, उस जो लेडी होती है उसकी बेटी मिलती है, वो उससे थोड़ा ठीक से बात करती है, बैठा लेती है। तो वो देखती है वहाँ अपनी माँ का सामान रखा हुआ, लेकिन उस सामान को देख के ना उसको कोई फीलिंग नहीं आती।
ऐसा पता क्यों होता है कि हमें सामानों से लगाव नहीं होता, हमें उस इंसान से लगाव होता है जिसका वो सामान होता है। जब वो इंसान नहीं तो उसका सामान नहीं। आ हा हा हा, ये इसके अंदर एक मैसेज है, बहुत अच्छी कहानी है। तो ये भी मम्मा के ऊपर है, कहीं ना कहीं लेडी या किसी वुमन के ऊपर है ना, औरत के ऊपर है ये वाली कहानी भी। ऐसे ही मदर्स डे वाली कहानी, ये भी बिल्कुल मम्मा के ही ऊपर है। इसमें मदर के बारे में क्या कहा गया है, देखो ये आपको ट्रिक है याद करने की चैप्टर्स की कि इन सब में किसकी कहानी है, एक मदर की कहानी है। इसमें क्या है, ये मिसेस पियर्सन और मिसेस फिट्जगेराल्ड, इसमें ना एक लेडी होती है, घर में होता है ना आपकी मम्मी से हर कोई कहता रहता है, हाँ भाई ये मेरे को मे, मम्मी मेरे लिए चाय लेके आना, मम्मी मेरे को तौलिया दे देना, अरे कहाँ हो भगवान, ऐसे मम्मी को सताते रहते हैं। इसमें भी मिसेस फिट्जगेराल्ड और मिसेस पियर्सन के साथ यही होता रहता है। एक तो उसकी फ्रेंड जो होती है वो थोड़ी सी, थोड़ी सी नटखट सी होती है, बदमाश सी होती है, वो उससे कहते हैं क्यों इतना सुनती रहती है तू अपने बच्चों की और अपने पति की, अरे मेरे को देख। और वो पता है उसको जादू आता होता है, वो जादू से ना उसकी आत्मा बदल लेती है, शरीर बदल लेती है और अपनी अपनी आत्मा ऐसे ऐसे क्या कर लेते हैं वो लोग, एक्सचेंज कर लेते हैं। उसके बाद वो उसको सबक सिखाती है घर वालों को। ये कहानी बड़े मजेदार कहानी मिसेस पियर्सन और फिट्जगेराल्ड की। कौन सी, मदर्स डे। ये एक तरह का प्ले है वैसे बाय द वे। नेक्स्ट है हमारा चैप्टर बर्थ। अब बर्थ में क्या होता है, बर्थ सोचना क्या होगा, बर्थ में हाँ एक बेबी, एक माँ होती है। देखो मैंने कहा माँ के ऊपर है सारी कहानी, इसकी, इसके बुक का नाम ही रख देते हैं द मदर, अच्छा लगता मुझे भी। अब बर्थ के अंदर क्या है, इसमें कहानी है कैसे एक बच्चे को बच्चा होने वाला था, मतलब they were expecting their first child, उनका पहला बेबी होने वाला होता है। तो उसमें एक यंग प्रैक्टिशनर होता है, एक यंग मेडिकल स्टूडेंट होता है, वो क्या करता है, नया नया डॉक्टर बनना होता है भाई, उसका ब्रेकअप हुआ होता है अपनी प्रेमिका से, सो सैड। और अब उसको काम ड्यूटी, ड्यूटी भी बुला रही है, वैसे वो बेचारा ऐसे पड़ा हुआ है लेकिन वो ऐसे बुला रहा है। ये कुछ इस तरह से समझ लो, मान लो मेरा बड़ा दिल टूटा हुआ है लेकिन मेरे बच्चों के एग्जाम है, मुझे आके तो पढ़ाना ही पड़ेगा ना, बिल्कुल ऐसे ही है हमारे चैप्टर बर्थ। उसमें वो जाता है और सेफ, जिसे कहते हैं सेफली डिलीवरी करा देता है, एक बच्चा प्यारा सा पैदा हो जाता है। और ये काम वो मेडिकल जो, जो बच्चा था, जो डॉक्टर था, वो करा देता है, ठीक है। तो ये बर्थ की कहानी है। तो ये चैप्टर्स हैं आपके, ये चैप्टर्स हैं आपके स्नैपशॉट्स के। दोस्तों मुझे पूरी उम्मीद है मजा आ रहा होगा, कहानी में इंटरेस्ट आना शुरू हुआ। तो इस तरह से आपको इन चैप्टर्स को ना कुछ भी नहीं करना है, गो थ्रू करना जितना कर सकते हो। इनको करने में कितना टाइम लगेगा आप मुझे बताओ, कितना टाइम लगेगा, कितना टाइम लगेगा? मुश्किल से एक दिन नहीं लगने वाला। आप 6-7 घंटे आराम से बैठ जाओ, इतनी इंटरेस्टिंग सी कहानियां, इनके कीवर्ड्स पकड़ो, हो गया काम। इनमें से कई सारे चैप्टर्स तो मैंने आपके कराए रखे हैं, जैसे कि मैंने आपका पोर्ट्रेट ऑफ अ लेडी करा रखा है, डिस्कवरिंग ट्रूथ करा रखा है, और इनकी पिछले साल पूरे सारे चैप्टर्स की रिवीजन भी करा रखी है, और इस साल तो ताजी ताजी कराऊंगा। अब बता देता हूं रिविजन कौन सी डेट को होने वाली है, 10 फरवरी। जी हाँ बिल्कुल सही सुना आपने, टेंथ ऑफ फेब को, 10 फरवरी 2024 को class 11 english की लाइव रिविजन मैं कराने वाला हूं। एक एक करके पहले एक बुक कराएंगे, फिर दूसरी बुक कराएंगे और grammar करा देंगे, राइटिंग करा देंगे, खत्म करेंगे 3-4 लाइव सेशन में, और मेरे सारे बच्चे धूम मचा देंगे, सब हैरान रह जाएंगे, ओ माय गॉड, आंखें फाड़ फाड़ के देखेंगे कि इस बच्चा तो ये तो पढ़ता नहीं, इसके इतने अच्छे नंबर कैसे आ गए। इसलिए आ गए क्योंकि वो बच्चा मेरा बहुत प्यारा बच्चा था, मैंने उसको बड़े प्यार से पढ़ाया था। तो दोस्तों अच्छा पोएम से रह गए, पोएम्स लाइव रिविजन में करा दूंगा, 5 पोएम है, बहुत आसान है, 5-6 पोएम बड़ी प्यारी प्यारी हैं।
वो भी बहुत आसान है, मजा आएगा उन्हें भी एक्सप्लेन करने में। और मैं, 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 मैं बस ये चाहता हूं कि आप ना इंटरेस्ट लेके बिना टेंशन लिए पढ़ाई करें। जो भी आपसे कह रहा ना कि बर्बाद हो जाओगे, ऐसे कॉपी चेक होती है, या फिर, या फिर अभी ये नहीं किया तो ऐसा हो जाएगा, या मेमोरी ऐसी कर लोगे, अरे कुछ नहीं होता भाई। आपने ढंग से पढ़ाई कर रखी है ना, आपने ढंग से अगर पढ़ रखा है, लिख के देख रखा है, मन से तैयारी कर रखी है, तो आपके नंबर आएंगे। और बस इधर उधर सोचो कि मैं चैंपियन हूं, मैं जीनियस हूं, ऐसा सोचते रह जाओगे, कुछ नहीं होने वाला। एग्जाम में पूछेगा पोर्ट्रेट ऑफ ए लेडी का क्वेश्चन, क्वेश्चन आता होगा तो ये आंसर पे नंबर मिलेंगे। तो बस चालाकी जितनी दिखानी अपने कॉन्टेंट में, जो भी आपका जो सिलेबस है ना उसमें देखो भाई कि मेरे को क्या पढ़ना है, उसमें कैसे चला के दिखा सकता हूं वो देखना। तो दोस्तों ये तो छोटी-छोटी बातें हैं, मैं आपको बताता रहूंगा। तो मिलते हैं लाइव रिवीजन क्लास में। वीडियो सब इलेवेंथ वालों तक पहुंचा दो, फैला दो, फैला दो, और लाइक करना अगर पसंद आए तो लाइक कर लेना, छू लेना, वरना डिसलाइक तो करना मत, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लेना, नोटिफिकेशन पहुंच जाए ताकि तब तक के लिए बने रहे Dear Sir के साथ।